Hi friends, welcome to my another video. I request कि वीडियो आप पूरा देखें और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। इस वीडियो में हम जानेंगे bogie क्या है, bogie क्यों दी जाती है, bogie के प्रमुख फंक्शंस क्या है और वो कौन से प्रमुख उपकरण है जो bogie में दिए जाते हैं। किसी रोलिंग स्टॉक में bogie जो है वो एक मॉड्यूलर सब असेंबली है जिसमें कम से कम एक wheelset हो और उसे सपोर्ट करने वाला स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क हो। इसे रोलिंग स्टॉक के बॉडी के नीचे रखा जाता है ताकि ये उस बॉडी को सहारा दे सके, उस बॉडी के साथ किसी ठीक तरीके से जुड़ सके जिससे कि बॉडी के रेस्पेक्ट में वो रिलेटिवली मूव कर सके और रोलिंग स्टॉक को रेल्स पे गाइड कर सके। साथ ही रेल खराबी या ज्योमेट्री चेंज से उत्पन्न होने वाले झटकों को वो सोख सके जब रोलिंग स्टॉक मूव कर रहा हो। railway की दुनिया में bogie को रेल ट्रक या सिर्फ ट्रक के नाम से भी जाना जाता है। Bogies पावर्ड या अनपावर्ड हो सकते हैं। पावर्ड bogie का उदाहरण है एक लोकोमोटिव bogie जिसमें कम से कम एक ड्राइविंग wheelset हो। अनपावर्ड bogie का उदाहरण है एक वैगन की bogie जिसमें कोई ड्राइविंग wheelset नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पे मैंने ऊपर में एक लोकोमोटिव bogie को दिखाया है और नीचे एक वैगन के bogie को दिखाया है। अब हम जानेंगे कि किसी लंबे रोलिंग स्टॉक में bogie क्यों दी जाती है। ये मैं आपको इस लोकोमोटिव मॉडल के द्वारा समझाऊंगा। इस एग्जाम्पल में ये मॉडल हमारा रोलिंग स्टॉक है। इस रोलिंग स्टॉक में दो bogies है, एक ये, दूसरा ये। हर bogie में तीन wheelsets है और हर bogie जो है इस रोलिंग स्टॉक बॉडी के रेस्पेक्ट में रिलेटिवली मूव कर सकती है।
केस वन में हम मान लेते हैं कि इस रोलिंग स्टॉक में कोई bogie नहीं है और ये जो छह wheelsets है ये डायरेक्टली इस रोलिंग स्टॉक के अंडर फ्रेम या बॉडी बेस में सपोर्ट कर दिए गए हैं। इससे क्या होगा कि इन छह wheelsets के लिए सिर्फ एक लंबा रिजिड सपोर्टिंग स्ट्रक्चर बनेगा। इसलिए जब भी इस रोलिंग स्टॉक को किसी कर्व के ऊपर से गुजरना पड़ेगा, उस कर्व के रेडियस को इतना बड़ा होना पड़ेगा कि रोलिंग स्टॉक के ठीक नीचे जो curved rails का पोर्शन होगा उन्हें इस रोलिंग स्टॉक के हिसाब से वर्चुअली सीधा जैसा होना पड़ेगा। तभी जाके इस रोलिंग स्टॉक के जो बारह wheels है वो ठीक ठीक अपने नीचे उन curved rails पे बैठ पाएंगे। केस टू में हम दो bogies कंसीडर करते हैं जो कि इस रोलिंग स्टॉक में ऑलरेडी दिए गए हैं। केस वन में जो एक wheelset से दूसरे wheelset का दूरी था वही केस टू में भी है। bogies देने से क्या हुआ कि पहले जो सिर्फ एक लंबा रिजिड सपोर्टिंग स्ट्रक्चर था वो हट गया। अब इस bogie वाले रोलिंग स्टॉक को जब किसी कर्व के ऊपर से गुजरना पड़ेगा उस कर्व का निर्दिष्ट रेडियस कम होगा, क्योंकि अब दो छोटे इंडिपेंडेंट रिजिड स्ट्रक्चर्स है जो कि रोलिंग स्टॉक बॉडी के रेस्पेक्ट में मूव भी कर सकते हैं। और छोटे इसलिए हैं क्योंकि हर एक रिजिड स्ट्रक्चर सिर्फ तीन wheelsets को सपोर्ट करता है, जबकि केस वन में एक wheelset से दूसरे wheelset का दूरी यही था, पर वो सिर्फ एक लंबा रिजिड स्ट्रक्चर था जो अकेले पूरे छह wheelsets को सपोर्ट कर रहा था। इसलिए किसी लंबे रोलिंग स्टॉक में bogie देने से वो निर्दिष्ट कम रेडियस वाले कर्व पे गुजर सकता है, जो कि उसी रोलिंग स्टॉक के लिए काफी मुश्किल या संभव ही नहीं होगा अगर उसके अंडर फ्रेम में डायरेक्टली उतने ही wheelsets को सपोर्ट कर दिया जाए। bogie के प्रमुख कार्य या फंक्शंस क्या है? एक, अपने खुद के छोटे व्हीलबेस होने से, जिसे हम bogie व्हीलबेस कहते हैं, और अपने ऊपर के रोलिंग स्टॉक बॉडी के रेस्पेक्ट में रिलेटिवली मूव कर पाने से bogie जो है उस रोलिंग स्टॉक को कर्व के ऊपर चलने में सहायता करती है। दो, एक रोलिंग स्टॉक को जो उसकी डायमेंशनल क्लियरेंसेस और अलाइनमेंट रिक्वायरमेंट्स दिए गए हैं, उस रोलिंग स्टॉक में लगे bogie का काम है उन डायमेंशंस या माप को बनाए रखना, चाहे वो रोलिंग स्टॉक अपने साथ लगे हर कंपोनेंट और पेलोड के साथ रुका हो या चल रहा हो। तीन, डिजाइन के मुताबिक सारे लोड्स को सही तरीके से पहिए तक और फाइनली नीचे रेल तक पहुंचाना, चाहे वो रोलिंग स्टॉक अपने साथ लगे हर कंपोनेंट और पेलोड के साथ रुका हो या चल रहा हो। चार, अगर पावर्ड bogie हो तो उस bogie का काम है wheelset को घुमाने वाले उपकरण जैसे कि traction motor, gearbox, propeller shaft आदि को सपोर्ट करना। पावर्ड bogie में सैंड बॉक्स भी हो सकते हैं। पांच, पावर्ड bogie से ट्रैक्टिव एफर्ट और ऐसा bogie जिसमें ब्रेक लगे हो उसमें से ब्रेकिंग एफर्ट को रोलिंग स्टॉक के अंडर फ्रेम में bogie बॉडी कनेक्शन तक सही तरीके से पहुंचाना, तभी ये एफर्ट्स आगे बॉडी के थ्रू से कपलिंग और बफर्स तक पहुंचेंगे। बफर्स में दबाव जो है सिर्फ ब्रेकिंग के दौरान होते हैं। इन एफर्ट्स को ट्रांसफर करते समय वजन कम से कम ट्रांसफर होना चाहिए। छह, सस्पेंशन उपकरण जैसे कि स्प्रिंग्स, डैम्पर्स आदि को सपोर्ट करना, जिससे कि रेल खराबी या ज्योमेट्री चेंज से उत्पन्न होने वाले झटकों को वो सोख सके जब रोलिंग स्टॉक मूव कर रहा हो। सात, ब्रेक सिस्टम के उपकरण जैसे कि brake blocks, brake caliper units, brake cylinder आदि जो भी डिजाइन के मुताबिक दिए गए हैं उन्हें सपोर्ट करना। आठ, wheelset को रेल खराबी या ज्योमेट्री चेंज के मुताबिक गाइड करना। नौ, track पे लोड या दबाव कंट्रोल करना और कम रखना, जिससे कि track और व्हील्स को कम से कम नुकसान हो। दस, रोलिंग स्टॉक के परफॉर्मेंस पैरामीटर्स जैसे कि राइड क्वालिटी, आराम, सेफ्टी, वाहन स्थिरता आदि जो भी डिजाइन के मुताबिक चाहा गया हो उन्हें कायम रखना। अब हम bogie के प्रमुख उपकरण के बारे में जानेंगे। एक, bogie फ्रेमवर्क। Bogie फ्रेमवर्क जो है ये बोल्स्टर, साइड बियरर्स को भी इंक्लूड कर सकता है अगर उसमें डिजाइन के मुताबिक दिया गया हो। दो, ऐसा तंत्र जिससे कि bogie जो है रोलिंग स्टॉक बॉडी के रेस्पेक्ट में रिलेटिवली मूव कर सके, जैसा कि पिवोट कनेक्शन।
तीन, suspension springs, dampers, equalising beams आदि जैसे कि डिजाइन में दिया गया हो। चार, wheelset को घुमाने वाले उपकरण जैसे कि ट्रैक्शन मोटर, प्रोपेलर शाफ्ट आदि। पांच, wheelset और उसके बियरिंग्स तथा उसका bogie फ्रेम के साथ कनेक्शन और wheelset को गाइड करने वाला तंत्र। छह, ब्रेक सिस्टम उपकरण जैसे कि brake blocks, brake caliper units, brake beam, brake hanger, brake cylinder आदि जैसा कि डिजाइन के मुताबिक दिया गया हो। हमारा ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो।